अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले। आ, प्रोफेसर साहब, एक बात बहुत अहम है कि अभी एक स्टेटमेंट दिया है सपा, बसपा और कांग्रेस ने कि कोई भी उनका अधिवक्ता या कोई भी उनका विचाराधीन करने वाला डिबेट के अंदर नहीं जाएगा टीवी न्यूज़ चैनल्स के अंदर, तो उसके ऊपर आप क्या बोलेंगे वो बताएं।
नहीं, वो थोड़ा लेट उन्होंने किया।
जी।
और दूसरा, सब लोग जानता है कि मीडिया जो है बिकाऊ है।
जी।
तो ये बिकाऊ है तो इन पे जाना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि उसमें होता क्या है, मीडिया का खेल मैं भी जानता हूँ।
जी।
मुझे भी कई चैनल्स बुलाते थे पहले, लेकिन वो एजेंडा सेट करते थे और उस पर कहते थे आप बैटिंग कीजिए।
जी।
लेकिन हम लोग जो है, हम लोग समझते हैं इस बात को, तो नहीं, एजेंडा हम सेट करेंगे, उस पर आप जवाब दो। तो फिर हम लोग को बुलाना बंद कर दिया। जब मुझे पता है कि शत्रु के खेमे में जाके मुझे बैटिंग करना है, उसी के एजेंडे पे आप खेलिएगा तो आपकी हार निश्चित है। हम्म। तो मुझे लगता है कि वो थोड़ा लेट उन्होंने निर्णय किया और पहले ही बंद कर देना चाहिए था। टीवी में जाने से पहले नेता लोग कुर्ता पजामा टाइट करके शाम में तैयार बैठे रहते हैं कि अब टीवी में जाना है, जाके घर घर घूमो ना, घरे घरे द्वारे द्वारे पूरा आंदोलन चलाओ, घर घर घूमो।
जी।
दूसरा, आपको जब आप अपना मीडिया तैयार कीजिए, किसने आपको रोका है?
जी।
अपने अखबार निकालिए, कांशीराम जी निकालते थे ना, बाबा साहब निकालते थे ना, लोहिया निकालते थे ना, सब लोग लिखते थे, पढ़ते थे, बोलते थे। तो आप अपनी वैकल्पिक संस्थाएं नहीं बनाएंगे, शोध संस्थान नहीं बनाएंगे, अखबार नहीं निकालेंगे, मैगजीन नहीं निकालेंगे, अपना टीवी चैनल नहीं खोलेंगे, तो जाहिर है कि अब जो आपके दुश्मन है उसी के यहाँ जाना पड़ेगा। तो खैर, आप लोगों का शुक्रिया है कि कम से कम यूट्यूब चैनल समाज ने खड़ा किया है, ये किसी नेता ने नहीं खड़ा किया है। तो जो यूट्यूब चैनल्स के आने की वजह से आप लोगों ने सैकड़ों की संख्या में जो साथी हैं कम से कम इस मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं, आप सबका शुक्रिया है। इन सब बातों को अब आपने अब मना किया, उसके बाद पाँच साल सब लोग सो जाएंगे।
जी।
तो how you are going to fight back?
जी।
अभी कई राज्यों में विधानसभा चुनाव है, अब बीजेपी को देखिए साउथ इंडिया विजय की तैयारी शुरू शुरू कर चुकी है। तो इस तरह की तमाम बातें हैं जिसमें सोचना चाहिए नेतृत्व को। हम लोग तो किसी से कुछ मांगने जा नहीं रहे हैं, हमने तो मांगा नहीं है। अरे एक शिक्षक हूँ, पढ़ाने के अलावा जो पढ़ते लिखते हैं, जो समझते हैं, मुझे लगता है कि समाज को कम्युनिकेट करना चाहिए, वो कम्युनिकेट करता हूँ। अगर आप इस बात को नहीं समझेंगे तो समाज, जितना आप समाज के लिए करते हैं, समाज आपको उससे ज़्यादा देता है। तो जब आप नहीं समझेंगे इस बात को तो किसी के बगैर इतिहास का चक्र रुकता नहीं है और समय और के हिसाब से नेतृत्व लोग पैदा कर देता है कि समय के हिसाब से आज आज जो राजनीति है दस साल बाद वही थोड़ी रहेगी। तो दूरदर्शी वही वही लोग होते हैं जो बदलते हुए समय को समझते हैं कि आने दस साल में बीस साल में किस तरह का राजनीतिक टर्न लगा, कि उसका स्वरूप कैसे बदलेगा। तो इसको समझते हुए अपनी रणनीति बनानी चाहिए। अगर आप नहीं बदलेंगे तो जाहिर है आंदोलन और समाज नया नेतृत्व खड़ा कर देगा।
रतनलाल जी, एक बात बताइए कि आप जो है अभी पाँच साल अभी मोदी सरकार का शासन रहेगा, लेकिन ग्राउंड लेवल पर और पार्टियां काम नहीं कर रही हैं और उनको क्या काम करना चाहिए ताकि वो अपने सत्ता में वापस आ सकें?
ये सवाल तो उनके नेताओं से पूछते तो ज़्यादा बेहतर था। क्या करना चाहिए? बेसिक से घर घर द्वार द्वार जाइए, लोगों के पास जाइए, लोगों को जो है ना वो सियासी हिस्सेदारी दीजिए, लोगों को पढ़ाई, उसको एजेंडा दीजिए कि हम तुम्हारे बच्चे के लिए अंग्रेजी स्कूल खोलेंगे, तुम्हारे बच...
जी।
उसको ब... देखिए राजनीति तो भविष्य के लिए होती है ना हर समय। अपनी कुर्सी के लिए खाली राजनीति करेंगे तो जाहिर है वो डिफीट होंगे ही होंगे।
जी।
हम्म। तो लोगों में आत्मविश्वास पैदा कीजिए, उनको विकल्प दीजिए कि हम आखिर तुम्हारे लिए क्या करेंगे।
जी।
सिर्फ यह कह देने से कि संविधान ही हमारा मैनिफेस्टो है, तो ये काम कीजिए, फिर पॉलिटिक्स करने की क्या ज़रूरत है, जाइए संविधान में से निकाल के ले लीजिए।
जी।
भाई संविधान लागू थोड़ी होता है, संविधान को लागू करवाना पड़ता है, परिवर्तन होता थोड़ी है, परिवर्तन लाना पड़ता है, इसमें ह्यूमन एजेंसीज काम करती हैं।
जी। जी।
तो मैं उनको क्या राय दे सकता हूँ, बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन वही कहूँगा कि आप जन्म फिर जनता के बीच जाइए और जो गलतियाँ हुई उसको सुधारिए और ईवीएम पे बोलिए क्यों चुप्पी है।
जी।
जब समाज खड़ा है देश भर में, जब छोटे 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 प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो आप क्यों डर रहे हैं? आप एक बार आवाज़ तो दीजिए, आपके आवाज़ देने पे हम आवाज़ देंगे तो चार हज़ार लोग सुनेंगे, क्योंकि मैं तो मेरे एक पहुंच बहुत लिमिट है।
जी। जी।
लेकिन जब नेता आवाज़ देंगे तो करोड़ों लोग देश भर में सुनेंगे। एक बार आवाज़ तो दीजिए, देश खड़ा हो जाएगा, उबाल आ जाएगा।
जी।
नॉर्थ से लेकर साउथ तक हर जगह हम लोग सामाजिक कार्यकर्ता हैं, समाज के एक्टिविस्ट लोगों से बात करते रहते हैं, हर जगह डिसकंटेंट है, हर जगह गुस्सा है।
जी।
अब हमारे नेता जिनको हम वोट देते हैं वही नहीं आवाज़ उठाएंगे तो समाज का थोड़ा सा मनोबल टूटना थोड़ा लाजमी है। तो कौन रोक रहा है? देखते हैं ना आपके, जब समाज नहीं डर रहा है, जब हम लोग नहीं डर रहे तो आप क्यों डर रहे हैं? ये सवाल पूछना पड़ेगा।
आप थे हमारे साथ प्रोफेसर रतन लाल जी। जो काम देश की पार्टियों को करना चाहिए वो काम एक समाज सेवी प्रोफेसर रतन लाल जी कर रहे हैं। आपने हमारे चैनल से बात करी, इसके लिए धन्यवाद सर।
शुक्रिया, thank you.
Thank you. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।